देखो जैसे मान लो अगर हमें A A A B C D E, देखो ये सात चीजें दी गई हैं, जिन सातों में तीन एक जैसी हैं, थ्री आइडेंटिकल हैं, ठीक। और हमसे कहा जाए इन सातों को एक सर्कल में अरेंज करो, है ना, इन सातों को एक सर्कल में हमें अरेंज करना है। देखो सात चीजों को सर्कल में अरेंज करना है तो क्या होगा, सिक्स फैक्टोरियल वेज। लेकिन तीन एक जैसी हैं तो अपॉन थ्री फैक्टोरियल से डिवाइड कर देंगे। ध्यान दो, जैसे हम लीनियर में करते थे, जो चीजें एक जैसी थी उनके फैक्टोरियल से डिवाइड करते थे। लेकिन ध्यान दो, अगर मान लो ऐसा क्वेश्चन होता ए ए ए बी बी और सी डी, मान लो ये अब सात चीजें हैं, तीन एक जैसी हैं, दो एक जैसी हैं। अब हमसे कहा जाए इनको सर्कल में अरेंज करो, तो फिर हम वही करेंगे क्या, सिक्स फैक्टोरियल, तीन एक जैसी और दो एक जैसी। अब ध्यान देना, ऐसे करना गलत हो जाएगा। मतलब एक जैसी चीजें सिर्फ वन टाइम ही डिवाइड कर सकते हैं। अब ये एक जैसी, ये एक जैसी, तो अब ये सवाल ऐसे गलत हो जाएगा, अब ऐसे नहीं कर सकते। कैसे करेंगे बताएँगे आपको आगे। तो सर्कल में अगर कुछ चीजें दी गई हैं और उनमें से कुछ चीजें एक प्रकार की हैं, तो सर्कल का ही फार्मूला लगाओ और जो चीजें एक प्रकार की हैं उनके फैक्टोरियल से डिवाइड करो। ऐसे सात चीजें हैं, सात को सर्कल में अरेंज करेंगे तो क्या होगा, सिक्स फैक्टोरियल, लेकिन तीन एक जैसी हैं तो अपॉन थ्री फैक्टोरियल। लेकिन ये तीन एक जैसी, ये दो एक जैसी, तो यहाँ मत सोचना कि six factorial, three factorial, two factorial, गलत हो जाएगा अभी ये। अब ऐसे नहीं करेंगे। देखो ध्यान दो, मान लो हमें क्वेश्चन ऐसा दिया जाए, मान लो क्वेश्चन ऐसे दिया जाए, मान लो ये सात चीजें हैं, ठीक, ये सात चीजें हैं और हमसे कहा गया कि arrange any four in circle, इन सात में से कोई भी चार सर्कल में अरेंज करो, कोई भी चार।
तो अब ये मत समझना कि हम क्या करेंगे कि भाई सेवन पी फोर जैसे N P R upon R into three factorial, ऐसा नहीं करेंगे। जैसे मैंने बताया था कि एन चीजें हैं, एन में से आर को लेना है, तो फार्मूला क्या था, N P R upon R. हाँ, जैसे मान लो अगर क्वेश्चन ऐसा होता, ये सातों चीजें अलग अलग होती, ए बी सी डी, मान लो ये सात चीजें हैं, सातों अलग अलग हैं, और हमसे कहा जाए arrange any four in circle, मान लो कहा जाए कोई भी चार लेकर सर्कल में अरेंज करो, तो क्या होगा, सात चीजें हैं तो seven P four upon four, यहां पर यह चीज सही है, कोई दिक्कत नहीं। और अगर यही फ्लावर होते है ना, तो अपॉन टू नीचे और आ जाता, N P R upon two R, है ना। सात चीजें हैं, सात में से कोई भी चार सर्कल में अरेंज करनी है, तो सेवन पी और एन पी आर, एन में से आर लिया एन पी आर और अपॉन आर, आर से डिवाइड करेंगे। अब ये मत समझना कि यहां भी यही फार्मूला काम करेगा, सात चीजें हैं तो seven P four upon four, तुम कहोगे ये तीन है तो अपॉन थ्री फैक्टर, अब यहां पर ये चीज गलत हो जाएगी, ध्यान देना। सातों चीजें अलग अलग हैं, कोई चार ली तो seven P four upon four ठीक है। यहां पर देखो अब तीन चीजें एक जैसी, तो ये मत समझना वही फार्मूला लगा देंगे और तीन चीजें डिवाइड गलत हो जाएगा। हाँ, अगर सबकी सब ले रहे हैं तो ठीक है कि मान लो सात चीजें हैं, तीन एक जैसी तो six factorial upon three factorial, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो ये सवाल करना कैसे है, ये ऐसे नहीं करना, ये ऐसे तो ठीक है, है ना, क्या है बोलो सेवन पी फोर, ठीक है, ऐसे ये अपॉन फोर, कोई दिक्कत नहीं, N P R upon R. अब देखो ये सवाल कैसे किया जाएगा, कह रहा है कि कोई चार अरेंज करिए, हम्म, कोई चार अरेंज करिए। अब देखो क्या हुआ, अगर हमें कोई चार अरेंज करनी है तो केस बनाना पड़ेगा। देखो पहला केस तो ये ऑल फोर डिफरेंट, चारों के चारों डिफरेंट हैं, तो पहले हम यहां से चार चीजें सेलेक्ट करें। देखो क्या है, एक ले लिया A B C D E, देखो पांच चीजें हैं, पांच में से चार चीजें सेलेक्ट करें तो क्या हो गया बोलो, फाइव सी फोर, है ना, फाइव सी फोर है ना। पांच में से अब देखो एक्चुअली क्या है ना, पहले हम चार चीजें सेलेक्ट करें तो क्या करें, चारों अलग अलग रखनी है, तो ए तीन थे, बाकी दो ए हटा दिए, एक ए ले लिया, एक ए ले लिया, बी ले लिया, सी ले लिया, डी ले लिया, ई ले लिया, पांच चीजें हो गई, पांच में चार का सिलेक्शन। पांच में से क्या करना है, चार चीजों का सिलेक्शन करना है।
तो क्या तरीका होगा बोलो? फाइव सी फोर। अब जो चार चीजें हमने सेलेक्ट कर ली वो चारों अलग-अलग हैं, तो चार चीजें जो हमने सेलेक्ट की हैं उनको बैठाना है सर्कल पर, तो क्या होगा बोलो? Three factorial, N minus one का फैक्टोरियल। तो इस केस का फाइनल आंसर क्या हुआ? Five C four into three factorial, है ना, क्योंकि चारों चीजें पहले हमें अलग-अलग चुननी है, तो अलग-अलग चीजें हैं पांच, पांच में से चार का सिलेक्शन फाइव सी फोर। अब जो चार चीजें अपने पास आ गई हैं उनको बैठाना है सर्कल पर, है ना। जो चार चीजें हमने यहां पर सेलेक्ट की हैं फाइव सी फोर, उन चार को बैठाना है सर्कल पर। तो चार चीजें अगर सर्कल पर बैठेंगी तो कितना होगा बोलो? थ्री फैक्टोरियल। तो फाइव सी फोर सिलेक्शन और उनको बैठाने के तरीके, ये अपना आंसर पहले का, ठीक, ये अपना पहले पार्ट का आंसर। देखो अब दूसरा केस ऐसा हो सकता है कि टू सेम हो जाएं और टू डिफरेंट हो जाएं। जो चार चीजें हैं वो दो एक जैसी, दो अलग-अलग। अब देखो जो दो एक जैसी हैं इसका मतलब वो दोनों ए होंगे, ये कंफर्म है, दो ए ले लिए। अब बची चार अलग-अलग चीजें, इनमें से हम दो का करें सिलेक्शन, तो फोर सी टू, ऐसे क्वेश्चन पहले भी हम कर चुके हैं। अब देखो ध्यान दो, दो जो सेम चीजें आप ले रहे हैं, है ना, दो जो सेम चीजें आप ले रहे हैं वो दो ए होंगे, तो तीन सेम चीजों में से दो को सेलेक्ट करने का एक ही तरीका, इसका एक ही तरीका होगा, वन वे, है ना। तीन सेम चीजों में से अगर दो चीजें उठाओगे तो एक ही तरीका, और ये चार अलग-अलग चीजें इनमें से दो और चाहिए, तो क्या हो गया फोर सी टू। तो इसका मतलब फोर सी टू कुल मिला के हो गया सिलेक्शन का तरीका। दो सेम और दो डिफरेंट चीजें सेलेक्ट करने के कुल तरीके कितने हो गए, फोर सी टू। अब ये जो दो सेम और दो डिफरेंट चीजें आई हैं इनको सर्कल पर बैठाना है, तो चार चीजें हैं, सर्कल पर बैठाना है तो क्या होगा बोलो, थ्री फैक्टोरियल और दो चीजें सेम हैं तो अपॉन टू फैक्टोरियल, ध्यान दो, है ना। दो सेम दो डिफरेंट चीजें हैं तो पहले उनको सेलेक्ट किया, सेलेक्ट कैसे किया, दो सेम का मतलब दोनों ए ले आए, दोनों ए लेने का एक ही तरीका, और बाकी चार में से दो चीजें चुनना फोर सी टू, तो कुल मिला के सिलेक्शन क्या हो गया one into four C two, तो one into four C two मतलब फोर सी टू, ये हुआ सिलेक्शन। अब जो सिलेक्शन हुआ है उसमें क्या है, दो चीजें सेम है दो डिफरेंट है। अब दो सेम दो डिफरेंट को बैठाना है सर्कल पर, तो दो सेम दो डिफरेंट को बैठाएंगे सर्कल पर, तो क्या होगा बोलो, एन माइनस वन, चार चीजें हैं तो एन माइनस वन का फैक्टोरियल, दो सेम है अपॉन टू फैक्टोरियल। अब देखो फाइनल आंसर क्या हुआ, three factorial upon two factorial into four C two. तो ये हमारे क्वेश्चन का फाइनल आंसर हुआ, दो सेम और दो डिफरेंट, ठीक। अब देखो तीसरा केस क्या पॉसिबल है, तीसरा केस पॉसिबल है कि हम तीन सेम और एक डिफरेंट ले लें।
देखो ध्यान दो, अब तीसरा केस क्या पॉसिबल है कि हम थ्री सेम ले लें और वन डिफरेंट ले लें। अब तीन सेम चीजों का मतलब तीनों ए लेना ही लेना है, तो तीनों ए चुनने का एक ही तरीका, और जो एक अलग लेना है वो इनमें से लेना है, बी सी डी ई, इनमें से एक सेलेक्ट करना है, एक सेलेक्ट करना है। तो इसका तरीका क्या हो गया बोलो, फोर सी वन, और इसका तो खैर वन वे ही होगा। तो कुल मिला के जो हमारा सिलेक्शन हुआ, सिलेक्शन उसका तरीका क्या हो गया, one into four C one, selection का तरीका। अब मेरे पास तीन एक जैसी चीजें हैं और एक चीज अलग है, इन चारों को हमने बैठाना है सर्कल पर। तो अगर सर्कल पर बैठाओगे तो क्या होगा, थ्री फैक्टोरियल और तीन चीजें सेम है अपॉन थ्री फैक्टोरियल मतलब वन। देखो ये तीन चीजें सेम है, एक अलग है, तो कुल मिला के चार चीजें हैं, चार चीजों को बैठाना है सर्कल पर। तो चार चीजें सर्कल पर बैठेंगी तो मैंने क्या बताया, थ्री फैक्टोरियल ऊपर एन माइनस वन फैक्टोरियल और तीनों चीजें सेम है तो उसका ये फैक्टोरियल वैल्यू वन। तो फाइनल आंसर क्या हुआ, सिलेक्शन और बैठाने के तरीके, तो one into four C one into one, तो फाइनली आंसर क्या हो गया बोलो, फोर सी वन। ये हमारे क्वेश्चन का फाइनल आंसर। तो कुल मिला के तीन केस बने, ये मान लो आंसर है ए, और ये मान लो आंसर है बी, और ये मान लो आंसर है सी। तो फाइनल आंसर होगा A plus B plus C, है ना, ये क्वेश्चन का फाइनल आंसर। तो अगर कुछ चीजें सेम हैं तो ऐसे अरेंज करना होगा, ध्यान दो, पहले सिलेक्शन और फिर उनका अरेंजमेंट करना है, है ना, पहले सिलेक्शन और फिर करना है हमें उनका, ध्यान दो यहां पर अरेंजमेंट, ठीक है। देखो जैसे सर्कुलर में जब हम क्वेश्चन करते हैं तो हमेशा सर्कल में ज़्यादा फार्मूले नहीं है। एक फार्मूला तो है भाई एन चीज़ें सभी को ले लिया तो N minus one factorial. Flower वाले केस में क्या होगा, N minus one factorial upon two होगा। अब अगर एन चीज़ें हैं आर को लेना है तो N P R upon R, और फ्लावर वाले केस में N P R upon two R. अब एन चीज़ें हैं कुछ सेम है तो एन माइनस वन फैक्टोरियल और अपॉन जितनी चीज़ें सेम है उनका फैक्टोरियल, है ना, वो फार्मूला लगता है। लिखो बच्चों यहाँ पर ध्यान से जरा इसको पहले।